नमस्कार, सबसे बड़ा सवाल देख रहे हैं आप, मैं हूं आपके साथ पूजा। आज सवाल की फेमस लेखक सलमान रुश्दी पर हमला क्यों? क्या द सैनेटिक वर्सेस रुश्दी का काल बनी ये किताब? क्या कट्टरपंथियों ने सलमान रुश्दी को बनाया अपना निशाना? दरअसल ये सवाल हम इसलिए पूछ रहे हैं क्योंकि कल एक दुखद खबर सामने आई लेखक सलमान रुश्दी से जुड़ी, जिन पर जानलेवा हमला किया गया। सलमान रुश्दी पर अमेरिका के न्यूयॉर्क में एक कार्यक्रम के दौरान चाकू से मारकर हमला किया गया। हमलावर ने उनकी गर्दन में चाकू मारा। हमले के बाद उन्हें अस्पताल में भर्ती कराया गया, जहां उनकी स्थिति नाजुक बताई जा रही है। रुश्दी अपने किताब द सेनेटिक वर्सेस को लेकर काफी ज्यादा विवादों में भी रहे हैं। इसे लेकर 1989 में उनके खिलाफ फतवा भी जारी किया गया था। हमले को उसी से जोड़कर देखा जा रहा है, पर सवाल यह है कि क्यों उन पर बार-बार जानलेवा हमला करने की कोशिश की जाती है। आज इसी अहम सवाल पर चर्चा करेंगे। बातचीत के लिए मेरे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं Capital TV के editor in chief doctor Manish Kumar. Doctor साहब, बहुत बहुत स्वागत है आपका।
धन्यवाद।
बार बार इस तरह की खबरें क्यों सामने आती है? सलमान रुश्दी पर किस तरह से कल जानलेवा हमला किया गया, क्या वजह हो सकती है?
वही वजह है जिस वजह से आज एक पाकिस्तानी नेशनल को पकड़ा गया। नदीम नाम का शख्स था, पाकिस्तान से वो हिंदुस्तान आया था। उसको ये जॉब दिया गया था कि नुपुर शर्मा का सर तन से जुदा कर दे। कुछ दिन पहले राजस्थान में एक और शख्स पकड़ा गया था, वो पाकिस्तान से आया था। ये वो शख्स है जिसने लाहौर के पास महाराजा रंजीत सिंह की मूर्ति को उसने गिराया था। अब वो हिंदुस्तान आया था नुपुर शर्मा के सर को तन से जुदा करने के लिए।
जी।
वजह वही है जो अमरावती में लोगों ने किया, वजह वही है जो राजस्थान में हुआ। देश भर के अलग अलग जगहों पे जो कुछ हो रहा है वही वजह है। धर्मांधता, जिहाद, कट्टरपंथ, यही तो बीमारी है। और इसलिए सलमान रुश्दी के साथ जो कुछ हुआ, मैं बार बार इस बात को कहता हूं, Capital TV के जो दर्शक हैं वो इस बात को याद रखेंगे कि जिस दिन नुपुर शर्मा के खिलाफ यह सर तन से जुदा वाली कहानी शुरू हुई, उस दिन से मैं कहता आ रहा हूं कि आज न कल देर सवेर नुपुर शर्मा इन जिहादियों के निशाने पे आएंगी।
जी।
और ये एक युद्ध है जिसे सब कुछ होशो हवास में समझना होगा, लड़ना होगा। सलमान रुश्दी ने क्या किया? एक किताब लिखी उसने,
हम्म।
द सैटेनिक वर्सेस। आपको पसंद नहीं वो किताब, उस किताब के जवाब में दूसरी किताब आप लिख दें, मामला खत्म। सलमान रुश्दी तो उस तरह के व्यक्ति हैं जो मोदी के खिलाफ बयान देते आ रहे थे, लेकिन हमला हो गया। 1989 में ईरान के सुप्रीम लीडर अयतुल्लाह खुमैनी ने यह फतवा जारी किया था,
जी।
30 लाख डॉलर इसके सर के ऊपर इसकी कीमत लगाई थी कि जो उसकी हत्या कर देगा 30 लाख डॉलर। सलमान रुश्दी हिंदुस्तानी हैं, मुंबई में जन्मे हैं और हिंदुस्तान की कहानी भी बड़ी अजीब है। देखिए, कोई कुछ बोल रहा है, ये लेफ्ट लिबरल कबाल, एक राइटर की हत्या हुई है, हत्या करने की कोशिश की गई है, वो सिर्फ इसलिए कि उसने एक किताब लिख दी द सैटेनिक वर्सेस के बारे में। लोग कह रहे हैं कि जैसे ये किताब आई, मुस्लिम वर्ल्ड जो है वो नाराज हो गया कि ये इस्लाम के खिलाफ है, ये मोहम्मद साहब के खिलाफ है, इसमें मोहम्मद साहब की बीवियों के बारे में खराब अल्फाज इस्तेमाल किए गए, जो कुछ भी किया गया। और मैं सुन रहा था बहुत सारे जो एक्स मुस्लिम्स हैं वो कह रहे हैं कि उसमें कोई गलत बात नहीं लिखी हुई है, तो खैर उनका अपनी राय है। और हिंदुस्तान पहला मुल्क था,
जी।
किताब आई, नाराजगी फैली, दुनिया भर में 55 इस्लामिक मुल्क हैं, किसी ने बैन नहीं किया।
हम्म।
सबसे पहले कूद करके ये सोनिया गांधी के पति, देश के प्रधानमंत्री उस समय थे राजीव गांधी, उन्होंने आओ न देखा ता उन्होंने बैन कर दिया।
जी।
India was the first country to ban his book Satanic Verses. क्यों? मुसलमान नाराज हो जाएंगे, वोट बैंक का क्या होगा? और ये कब? ये तब जब ऑलरेडी कांग्रेस पार्टी के ऊपर ये तोहमत, ये आरोप लग रहे थे कि भाई तुमने शाह बानो केस में सुप्रीम कोर्ट के फैसले को उलट करके कानून बना दिया।
तो जब आप अपीजमेंट करेंगे तो ये सर तन से जुदा के नारे लगेंगे। जब आप वोट बैंक पॉलिटिक्स के लिए नेशनल इंटरेस्ट को पीछे कर देंगे तो पाकिस्तान जिंदाबाद के नारे लगेंगे। कोई नहीं रोक सकता, कोई नहीं रोक सकता। सलमान रुश्दी एक लिटरेरी सेमिनार में थे।
जी।
एक शख्स आता है और वो बारह पंद्रह बार एक के बाद एक अटैक करता है।
हम्म।
बताया जा रहा है सात बार चाकू से घोपा गया है उनको और एक लीवर के पास लगा है, जिस वजह से उनकी स्थिति क्रिटिकल हो गई है, और एक आंख के ऊपर जो इसमें शामिल है वो अपने Facebook पे उसी खुमैनी की तस्वीर लगाता है।
जी।
जिहादी है वो, घृणा से ओत प्रोत। कहां है भाई वो गंगा जमुनी तहजीब वाले सब, कहां गया वो गैंग? आप सर तन से जुदा करने की मुहिम चलाएंगे और दूसरे ही सांस गंगा जमुनी तहजीब की बात करेंगे, इतनी तेजी से तो गिरगिट भी अपना रंग नहीं बदलता। तो उनकी स्थिति क्रिटिकल है। जिंदा अगर बच भी गए तो उनके आंखों की रोशनी चली जाएगी, यही डॉक्टर कह रहे हैं। अभी उस शख्स के ऊपर आरोप तय नहीं हुए हैं। अमेरिका में इंतजार किया जाता है कि फाइनल क्या हुआ। अगर मौत हो गई दो महीने के अंदर उम्र कैद के लिए जाएगा, जो वहां की जो सबसे बड़ी या फांसी हो जाए या कुछ हो जाए, ये वहां का सिस्टम है, वो तय करेगा। लेकिन दुनिया में तो मैसेज चला गया कि आप एक बार इनके टारगेट पे आ गए तो आज न कल कोई सिरफरा बत्तीस हूरों के चक्कर में इस काम को अंजाम देगा। कमलेश तिवारी की घटना, उसके खिलाफ भी ऐसी मुहिम चली थी, रैलियां हो रही थी। क्या हुआ? कमलेश तिवारी को जेल में भी डाल दिया गया, वो जेल में भी सजा काटा, सब कुछ हुआ। लेकिन वन फाइन मॉर्निंग यही जिहादी एलिमेंट्स आते हैं, उसको मार के चले जाते हैं। क्या हुआ उनका? चल रहा है।
तो ये सलमान रुश्दी के केस से जो सीख हिंदुस्तान को लेनी है कि जो सर तन से जुदा के जो नारे लगाने वाले लोग हैं या भड़काने वाले लोग हैं, ये मौलवी मौलाना, ये जो पत्थरबाजी जो होती है फ्राइडे नमाज के बाद, इस तरह के बिस्खोपड़ियों को जो समाज में जहर फैलाते हैं, इनको मौका रखने से पहले ही, इससे पहले वो कोई चीज को अंजाम दे सके, कानूनी कार्रवाई या कानून की पहुंच, कानून की नजर उन तक होनी चाहिए। नहीं तो कभी कन्हैया लाल जी, तो कभी अमरावती, तो कभी कुछ, कभी कुछ, कभी नुपुर शर्मा, तो कभी कोई और, सबका नंबर इस तरह से लगेगा और आप इसी तरीके से माला जपते रह जाएंगे, जैसे कि ये जो हिंदुस्तान में एक जो कांग्रेसी इकोसिस्टम वोट बैंक पॉलिटिक्स के लिए हमारी आंखों के ऊपर पट्टी बांध करके रखा हुआ है। Very serious situation for India, क्योंकि हिंदुस्तान के अंदर में इस तरह के लोग अपना फन फैला चुके हैं और ये याद दिलाने के लिए जरूरी है कि जो फतवा 1989 में लगाया गया, 33 साल के बाद उसको पूरा करने के लिए लोग खड़े हैं, तो आप समझिए किससे लड़ाई लड़नी है।
जी, बहुत बहुत शुक्रिया बातचीत के लिए।
धन्यवाद।
तो लेखक सलमान रुश्दी पर अमेरिका के न्यूयॉर्क में हमला हुआ है। सलमान रुश्दी कई सालों से जान से मारने की धमकियों का सामना कर रहे थे। सलमान रुश्दी को अपने लेखन की वजह से न केवल ईरान से जान से मारने की धमकी मिली, बल्कि उन पर कई बार पहले भी हमले की कोशिश हो चुकी है। फतवा भी जारी किया जा चुका है, फिर हमला वाकई ये काफी निंदनीय है। आप अपनी राय कॉमेंट करके लिखें। आज के हमारे शो सबसे बड़ा सवाल में फिलहाल इतना ही। कल एक बार फिर से एक नए सवाल के साथ हाजिर होंगे। देखते रहिए Capital TV. नमस्कार।